जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं मांगलिक लोगों के बारे में। क्या मांगलिक लोगों के अंदर दोषी दोष भरा होता है या उनके कुछ गुण भी होते हैं या उनके अंदर कुछ गुण भी पाए जाते हैं? इस बारे में तमाम तरीके की अवधारणाओं के बारे में आज हम चर्चा करेंगे और साथ ही साथ चर्चा करेंगे कि कौन लोग खेल के अंदर अच्छा नाम रोशन करते हैं, किन खिलाड़ियों को अच्छी सफलता प्राप्त होती है, और इस बारे में हम जो है रिसर्च डाटा के अनुरूप काम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं ये प्रोग्राम। माता जी मित्रों, स्वागत है मेरे YouTube channel Astro aaj में। आज हम चर्चा करेंगे जो मांगलिक जातक और जातिकाएं हैं, जो हमेशा टेंशन में रहते हैं कि हम मांगलिक हैं, हमारा शादी अच्छी नहीं जाएगी, हमारा करियर अच्छा नहीं जाएगा, हमारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं जाएगा, जो समाज में प्रचलित अवधारणा है। आज मैं चर्चा करना चाहता हूं कि मांगलिक जो जातक और जातिकाएं हैं वो अपनी भगवान द्वारा दी गई शक्ति, असीमित शक्ति को पहचान ही नहीं पा रहे हैं। इसके बारे में चर्चा आज हम करेंगे। यदि आप मांगलिक हैं तो भगवान द्वारा आपको असीमित शक्ति दी गई है, दबाव और प्रेशर को सहने की आपके अंदर बहुत ज़बरदस्त ताकत है और आप इसको यूज़ करके या अपने बच्चे को प्रशिक्षण देके उसको बहुत कामयाब, लाखों करोड़ों लोगों में से कामयाब युवक बना सकते हैं। आज मैं आज इस रिपोर्ट के अंदर मैं चर्चा करूंगा कि जो भी जातक मांगलिक होते हैं, यदि वो खेल के अंदर अगर उनको प्रशिक्षण दिया जाता है तो वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। याद रखिएगा, मांगलिक लोग जिसका समाज में अवधारणाएं होती हैं कि जो भी जातक मांगलिक होता है वो कहीं ना कहीं करियर में असफल रहता है, उसकी ग्रोथ नहीं हो पाती, उसका दाम्पत्य जीवन खराब होता है। इस बारे में चर्चा करेंगे कि अगर मंगल आपका जहाँ पर मंगली होता है, मंगली कौन-कौन होते हैं सबसे पहले इसको जान जानते हैं। कुंडली के अंदर अगर आपके लगन भाव के अंदर मंगल है, आपके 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 चतुर्थ भाव के अंदर मंगल है, आपके सप्तम भाव के अंदर मंगल है, आपके अष्टम भाव के अंदर मंगल होता है या आपके द्वादश भाव के अंदर मंगल होता है तो आप मांगलिक हैं। लेकिन लेकिन मित्रों, सिर्फ सिर्फ इनमें से ज़्यादातर जो मांगलिक जो खराब होता है वो आपका आपका दाम्पत्य जीवन के लिए आपका बारहवां मंगल और आठवां मंगल ही खराब कहा जाता है।
लेकिन अगर आपने बच्चे को प्रशिक्षण दिया हुआ है तो आपका ये भी खराब नहीं होगा। याद रखिएगा, मंगल का मतलब है ऐसे जातक के अंदर शक्ति बहुत ज़्यादा बन रही है, ऊर्जा ऊर्जा का विकास ज़्यादा हो रहा है। अब क्या होता है, बहुत ज़्यादा ऊर्जा होगी तो अपने को भी डिस्ट्रॉय करेगी, दूसरे को भी डिस्ट्रॉय करेगी। कारण क्या है, हमें उसका उपयोग करना आता नहीं है। इसलिए जो मांगलिक लोग होते हैं वो मारधाड़ में ज़्यादा रहते हैं, मांगलिक लोग जो होते हैं विवादों के अंदर ज़्यादा रहते हैं, मांगलिक लोग होते हैं वो पुलिस केस या पुलिस चक्करों में ज़्यादा पड़ जाते हैं, मांगलिक लोग आपराधिक गतिविधियों में ज़्यादा चले जाते हैं, क्योंकि अंदर उनके अंदर असीमित शक्ति शक्ति है जिसका उपयोग उनको आ नहीं पा रहा है। यदि वो अपनी असीमित शक्ति का सदुपयोग कर लें तो वो महान बन जाएंगे। इसके बारे में आज हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। भारतीय क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर की कुंडली के अनुसार पहले एग्जाम्पल लेंगे तो सचिन जो है, इनकी कुंडली जो है कर्क लगन की कुंडली है और कुंडली के अंदर जो मंगल है वो सप्तम स्थान में बैठा है, तो ये तो भयंकर मांगलिक हो गए। लेकिन क्योंकि इन्होंने जो अपनी शक्ति का प्रयोग खेल में किया, जिस वजह से ये प्रख्यात होते चले गए। पहला केस यहाँ पर नज़र आता है। दूसरी कुंडली है आपकी मांगलिक कुंडली है कपिल देव की। कपिल देव की अगर आप कुंडली देखेंगे तो इनका भी सप्तम स्थान के अंदर मंग, मंगल है और ये भी मांगलिक होते हैं, लेकिन इन्होंने भी प्रशिक्षण लिया और प्रशिक्षण लेने के बाद ये विजय प्राप्त हुए, खेलों में चले गए और जिससे कि इन्होंने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। तीसरी हम कुंडली ले लेते हैं, तीसरी कुंडली हम ले लेते हैं विराट कोहली जी की। विराट कोहली जी की कुंडली में भी चतुर्थ भाव में मंगल है, ये भी मांगलिक हैं और मांगलिक होने के बावजूद इन्होंने प्रशिक्षण लिया और ये जो है इन्होंने भी रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसी प्रकार से चौथी जो कुंडली ले लेते हैं, ये ले लेते हैं the great खली जी की कुंडली है ये चौथी, इनके भी लगन में मंगल है जिसको मांगलिक कहा जाता है। ऐसे में दाम्पत्य जीवन खराब होना चाहिए, लेकिन मंगल की जो बुरी शक्ति थी इन्होंने क्या किया, उसको रेसलिंग के थ्रू उसको दूर कर दिया। तो यानी कि ये भी महान रेसलर है और भारत के रेसलर हैं, इनको नाम बताने की मुझे आवश्यकता नहीं। आप एक और कुंडली ले लेते हैं, ये कुंडली है योगेश्वर दत्त जी की, ये भी रेसलिंग के अंदर है। इनकी कुंडली में भी आप देखोगे तो लगन में ही मंगल है और मंगल की जो क्रूरता को दूर करने के लिए इन्होंने खेलों का उपयोग किया और खेलों का उपयोग किया अपने बल, जो असीमित बल इनके अंदर बन रहा था उसको कंट्रोल करने के लिए इन्होंने बल का उपयोग किया और ये उसी खेल के अंदर आज की डेट में महान खिलाड़ी हैं। इसी प्रकार से एक और कुंडली ले लेते हैं, ये कुंडली है साइना नेहवाल की। साइना नेहवाल बैडमिंटन खिलाड़ी है, सब जानते हैं इनको। इनकी कुंडली में भी अष्टमंगली है, देखिएगा इन्होंने भी क्या किया, अपनी मंगल की क्रूरता को दूर करने के लिए इन्होंने खेलों का प्रयोग किया, अपने बल को, अपना जो नेचुरल बल जो मंगल द्वारा बन रहा था उसको दूर करने के लिए खेलों का का प्रयोग किया और ये बहुत आगे तक गई। अब एक और कुंडली ले लेते हैं। ये जो कुंडली है मैं लेना चाहूँगा, ये कुंडली है आपकी गीता फोगट की। गीता फोगट भी रेसलिंग की दुनिया में बहुत बड़ा नाम है। इनकी कुंडली में भी देखेंगे तो ये अष्टम मांगलिक है, यानी ये भी मांगलिक है। तो मांगलिक, ये जो सारी कुंडलियाँ मैंने दिखाई है ये प्रसिद्ध आ, लोग रहे हैं खेलों के अंदर, इन्होंने अपना नाम और सारे रिकॉर्ड तोड़े हैं। तो और ये सबके सब मांगलिक हैं, यानी कि अगर आपका बच्चा मांगलिक है तो उसको खेलों में डालो, वो करोड़ों लोगों उसमें नाम ऊंचा करेगा आपका और सारे रिकॉर्ड तोड़ देगा। याद रखिएगा, आपका बच्चा और आपकी बेटी अगर मांगलिक है तो उसको खेलों में ज़रूर डालो। अब हम पर, इस बारे में भी चर्चा कर लेते हैं कि कौन से जातक खेलों के अंदर नाम रोशन करते हैं। मंगल मंगल से ही देखा जाता है, क्योंकि मंगल शक्ति का और विजय का प्रतीक और पराक्रम का प्रतीक होता है। तो मंगल से ही खेलों के बारे में खिलाड़ी कितना आगे तक पहुंचेगा इसके बारे में चर्चा कहा जाता है। और इसमें एक भृगु ऋषि ने सूत्र दिया है, कहा है त्रिकोणे केंद्रे त्रिकोणे भौमा यश धन विजयदायका, यानी आपकी कुंडली के अंदर लगन भाव के अंदर, आपकी कुंडली में चतुर्थ भाव के अंदर, सप्तम स्थान के अंदर और दसम स्थान के अंदर, या फिर त्रिकोण पाँच नौ या ग्यारह, इसके अंदर अगर मंगल स्थित होता है, अपनी मित्र राशि का होता है या बैठा होता है, तो ऐसे में जातक जो है को विजय प्राप्त होती है, उसका यश बढ़ जाता है और उसको धन भी प्रचुर मात्रा में मिलता है। चलिए इस बात को भी, भृगु ऋषि की इस बात को भी प्रैक्टिकल एग्जाम्पल में देख ले। मैं कुंडली लूँगा सुनील गावस्कर जी की, जो भी खेलों के अंदर रहे उनके बारे में चर्चा करेंगे। उनकी कुंडली अगर आप देखेंगे तो मंगल जो है पंचम भाव में स्थित है, ये आप देख रहे हैं पंचम भाव में स्थित है। इन्होंने भी जो भृगु ऋषि ने जो सूत्र दिया है, केंद्रे त्रिकोणे भौमा यश धन विजयदायका, तो ये बात बिल्कुल सही जान पड़ रही है यहाँ पर। और देख लेते हैं कितनी जान और कितनी है। ये दूसरी कुंडली है रोहित शर्मा जी की। रोहित शर्मा जी की कुंडली के अंदर लाभ भाव के अंदर, वही त्रिकोण का जो लास्ट भाव है उसके अंदर मंगल है, ये बात बिल्कुल सही जान पड़ रही है। तीसरी कुंडली और ले लेते हैं और इस सूत्र को हम रेक्टिफाई करते हैं कि भाई ये सूत्र सही है कि नहीं है इसके बारे में। आ, ये ले लेते हैं डेविड बेकम, फुटबॉलर हैं, इंग्लैंड के ये फुटबॉलर हैं, इनकी कुंडली देख लेते हैं। इनकी कुंडली में मंगल साक्षात उच्च राशि का बैठ के मंगल जो है नवम यानी त्रिकोण भाव में बैठे हैं। यहाँ भी ये ऋषि का सूत्र बिल्कुल सही है। आगे चल लेते हैं कि एक और कुंडली ले लेते हैं। ये है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, फुटबॉल के महान प्लेयर, डेविड बेकम के बाद इनका नाम आता है। इनकी उनकी कुंडली देख लेते हैं। इनकी कुंडली में जो मंगल की स्थिति है वो त्रिकोण भाव के अंदर बैठी हुई है। ये देखिएगा, त्रिकोण भाव के अंदर बैठी हुई है। और कुंडली देख लेते हैं, और के अंदर देख लेते हैं। ये है महेंद्र सिंह धोनी जी की कुंडली। इनके बारे में मुझे बताने की आवश्यकता नहीं, आप जानते हैं। इनकी कुंडली कन्या लगन की कुंडली है। मंगल देख लेते हैं, मंगल त्रिकोण भाव के अंदर विराजमान है, ये बात भी सही है। तो बहुत सारी कुंडलियों में ये पता चलता है कि जो लोग मांगलिक होते हैं मित्रों, एक तो वो खेल में, किसी भी खेल में अच्छा मुकाम हासिल कर सकते हैं, और जिनकी कुंडली में लगन में, पंचम में, नवम में और ग्यारहवें भाव में मंगल होता है, उनको भी खेलों में जाना चाहिए। वो बहुत अच्छी सफलता, नाम और रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल करते हैं। आज के कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।